अजिये दागे बुखार से बरेली में हागार, सइप्ड़ों लोग चपेट में, जिले में बुखार का कर्थमने का नाम नोहीं ले रहा है। इस खतरनाक बुखार की चपेट में आकर स्पॉसे भी ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है जबकी तमाम लोग अभी भी इस बुखार की चपेट में है बुखार का आलम यह है जिला असपताल बुखार के मरीजों से भरा पड़ा है स्वास्थे विभाग की कोशिशे भी बुखार से बचा में ना काफी साबित हो रही है बरसात के बाद बरेली में बुखार का प्रकोप चल रहा है बुखार का सबसे ज्यादा असर बरेली के देहात क्षेत्र में देखने को मिल रहा है बरेली में लगभग पिछले 10 दिनों से बुखार से लोग परिशान है हजारों लोग बुखार की चपेट में आने के बाद बिमार चल रहे है तो वही बरेली का 350 बेड़ वाला जिला अस्पताल बुखार के मरीजों से भरा हुआ है जिला अस्पताल में बुखार से पीरित मरीज इतने ज्यादा आ रहे है कि महिला अस्पताल में भी 40 बेड़ डाल कर मरीजों को भरती किया गया है जिला अस्पताल के CMA की माने तो जिला अस्पताल के OPD में हर रोज लगभग 2000 मरीज आते हैं उनमें अधिकतर बुखार के मरीज आ रहे है और गाम में मच्छरों को मारने की दवा का छेड का कराया जा रहा है इसके साथ ही ग्रामियनों को क्लोरीन की गोली भी दी जा रही है बुखार के प्रकुप को देखते हुए केंद्र सरकार और राजे सरकार ने भी तीम बरेली भेजी है जो प्रभावित इलाकों में जाकर लोगों का इलाज कर रही है जाकर दो रही है प्रुटत में जिए जाना लेंगा इसके जा करो एक फुष बारा करो